हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं Maths के बहुत ही इंपॉर्टेंट छह क्वेश्चंस की, जहां से कि आपके आने वाले एग्जाम्स में क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे, फिर चाहे वो आपका रेलवे का NTPC हो या ग्रुप डी हो, और एसएससी वाले बच्चे के लिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए अगर आपका एग्ज़ाम आने वाले टाइम में है तो। इसके पहले हमने इसके दो पार्ट्स देख लिए थे और इसके आगे आपके इसी तरीके से ये पार्ट चलते रहेगा। ये जो छः क्वेश्चंस हम यहाँ पे करा रहे हैं वो आपके रेंडमली सेलेक्टेड है, सब अलग अलग टॉपिक से सेलेक्टेड है। तो आपको क्या करना है कि इसे सारे क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से देखना है, आपको एक भी क्वेश्चन यहाँ पे मिस नहीं करना है। और पीछे जो आपको हमने दो क्वेश्चंस की सेट करवाई, दो बार सेट करवाई है छः छः क्वेश्चंस की, आप उसे भी एक बार देख लो ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो। आपको हमारी एक भी Maths, रीजनिंग और जीएस की वीडियो मिस नहीं करनी है अगर आपका एग्जाम आने वाले टाइम में है तो। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लोगे और सब्सक्राइब करने के बाद बगल के बेल आइकन पे क्लिक करोगे ताकि हम जो भी वीडियोज़ अपलोड करें उसके आपको नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए देखते हैं आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो आपका डिस्टेंस से है। आपका पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, कह रहे दो ट्रकों की गति का अनुपात चौदह अनुपात सत्रह है। यदि पहला ट्रक सात घंटे में चार सौ नब्बे किलोमीटर की दूरी तय करता है तब दूसरे ट्रक की गति क्या होगी। आपसे बोल रखा है कि हमारे पास दो ट्रक है, उनके स्पीड का रेशियो दे के रखा है, कितना दे के रखा है तो चौदह रेशियो सत्रह। बोल रखा है पहला ट्रक जो है सात घंटे में चार सौ नब्बे किलोमीटर की दूरी तय करती है तो दूसरे ट्रक की गति क्या है। बहुत ही सिंपल ये आपको क्वेश्चन यहाँ पे दे के रखा है। यहाँ पे हम कर क्या सकते हैं, आपको स्पीड्स की रेशियो दे के रखी है। पहले ट्रक का दे के रखा है कि सात घंटे में चार सौ नब्बे किलोमीटर की दूरी तय करेगी, तो सबसे पहले हम पहले ट्रक का स्पीड निकाल लेंगे। स्पीड इक्वल टू हमारा डिस्टेंस डिवाइडेड बाई आपका टाइम होता है। तो डिस्टेंस डिस्टेंस हमारा कितना हो गया तो चार सौ नब्बे डिवाइडेड बाई सेवन टाइम, तो आपका आ गया सत्तर। अब हमारे पास पहले ट्रक की स्पीड आ चुकी है सेवेंटी किलोमीटर पर आवर। अब हमें दूसरे ट्रक की स्पीड निकालनी है और रेशियो दे के रखा है फोर्टीन रेशियो सेवेंटीन, यानी फोर्टीन जो है वो बराबर है किसके, तो सेवेंटी किलोमीटर पर आवर के। तो हमसे पूछ रहा है सेवेंटीन के बारे में, तो सेवेंटीन किसके बराबर हो जाएगा, तो seventeen into seven seventy into seventeen divided by forty आपका फाइव टाइम्स जाएगा, तो सत्रह पच्चीस पचासी, यानी ऑप्शन नंबर बी के साथ चला जाएगा। ये आपको बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आपके इस तरीके के NTPC में लगातार पर ईयर पूछे जा रहे हैं। NTPC हो या ग्रुप डी हो, आपको हमेशा ये क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं। तो आप इस क्वेश्चन को अच्छे तरीके से देख लो कि आपका ये क्वेश्चन कह क्या रहा था। तो हमने आपको बताया कि दो ट्रकों की स्पीड दे के रखी थी, बोल रखा था कि पहला ट्रक सात घंटे में चार सौ नब्बे किलोमीटर की दूरी तय करता है तो दूसरे ट्रक की गति क्या होगी। तो सबसे पहले हमने पहले ट्रक की स्पीड निकाल ली जो कि हमारा आ गया सेवेंटी किलोमीटर पर आवर।
वो हमारा क्या आ गया तो सेवेंटी किलोमीटर पर आवर। और यहाँ पे हमारा पहले ट्रक का स्पीड दे के रखा था फोर्टीन, यानी फोर्टीन बराबर है सेवेंटी के, तो हमसे निकालना था सेवेंटी बराबर है किसके, तो आपका आ गया एटी फाइव के, यानी ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर टू, आपसे बोल रखा है कि पाइप ए जो है एक टंकी को चार घंटे में भर सकता है। आपसे बात कर रहा है दो पाइपों की, कह रहा है पाइप ए जो है किसी टंकी को चार घंटे में यहाँ पे आपको भर सकता है और पाइप दो जो पाइप बी जो है उसे छह घंटे में भर सकता है। अब आपको यहाँ पे क्वेश्चन क्या करा है कि हम दोनों पाइप को बारी बारी से खोलते हैं, पहले पाइप ए फिर पाइप बी, तो कितने ढंकों में कितने घंटों में टैंक पूरा फुल हो जाएगा ये हमसे पूछ रहा है। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कि हम इसे कैसे इजीली वे में सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले टाइम एंड डिस्टेंस के आपको जो भी प्रॉब्लम आती है सबसे पहले हम क्या करते हैं उसका क्या करेंगे आप लिख लेंगे क्या क्या है। पहला टैंक जो है वो कितने घंटे में भरता था, तो पहला टैंक भर रहा था आपका चार घंटे में और दूसरा छः घंटे में। उसके बाद हम एलसीएम ले लेंगे तो फोर एंड सिक्स का एलसीएम क्या हो गया ट्वेल्व। उसके बाद हम एलिगेट करेंगे, एलिगेट में आपको सब्ट्रैक्ट नहीं डिवाइड करने हैं, तो fourteen divided by four three and twelve divided by six two. इसे बेहतर तरीके से समझने के लिए आप हमारे टाइम एंड डिस्टेंस के प्रीवियस वीडियोस देख सकते हो, उसमें हमने आपको इस टॉपिक को बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ सम, बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से बताया है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे। अब हमारा ये जो ट्वेल्व है उसे हम क्या मानते हैं कि हमें टोटल वर्क करने थे twelve unit and three and two को हम मानते हैं कि इफिशियंसी है हमारा, यानी कि कार्य करने की क्षमता है कि ए जो है एक घंटे में तीन यूनिट करता है और बी एक घंटे में दो यूनिट करता है और टोटल वर्क है ट्वेल्व यूनिट। अब आप यहाँ पे क्वेश्चन देखोगे कि बारी बारी से प्रत्येक घंटे पर खोलते हैं, पहले टैंक ए को फिर टैंक बी को। तो हमने क्या देखा था कि टैंक ए जो है एक घंटे में कितना भरता है तो थ्री यूनिट और टैंक बी कितना भरता है तो टू यूनिट और टोटल भरने हैं हमें कितने यूनिट बारह यूनिट। अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कर रहे बारी बारी से हम खोल रहे हैं, तो पहले घंटे तीन यूनिट का आपका चला, पहले घंटे तीन यूनिट भरा और टोटल हमें भरने हैं बारह यूनिट। दूसरे घंटे फिर दो यूनिट भरा, फिर तीसरे घंटे तीन यूनिट, तो तीन तीन छः दो आठ, चौथे घंटे फिर से दो यूनिट, आठ दो दस। अब हमारे पास दो यूनिट बच रहे हैं, जबकि अगली बार टैंक ए को खोला जा रहा है जो कि एक घंटे में तीन यूनिट भरता है, तो हमारे पास कितने टाइम लगेंगे तो टू बाई थ्री टाइम लगेंगे। तो ये टोटल आपके कितने घंटे हो जाएंगे, यहाँ पे अगर बात करें तो one two three four, four and two by three घंटे लगेंगे इसे, यानी कि ऑप्शन नंबर सी के साथ चला जाएगा। इसमें आपको करना क्या था कि सबसे पहले हमने इफिशियंसी निकाल ली, एलसीएम निकाल के, ये आपको हर क्वेश्चन में टाइम एंड डिस्टेंस में करने होते हैं। उसके बाद ए पहले घंटे में तीन यूनिट भरा, दूसरे घंटे में बी भरा, फिर तीसरे घंटे में तीन, फिर दो। अब हमारे पास बस दो यूनिट भर बच रहा है और ये टोटल आपके पास चार घंटे हो चुके हैं और दो यूनिट बच रहा है, बट हमें भरने हैं ए जो है एक घंटे में तीन यूनिट भरते हैं और दो यूनिट ही भरना है, यानी four and two by three, option number C के साथ आपका चला जाएगा। नेक्स्ट है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है आपका, नंबर सिस्टम से है, H C F L C M से। कह रहा है दो संख्याओं का मसा जिनमें प्रत्येक चार अंकों से बनी है 103 है और उसका लसा एक नौ दो छः एक है, तो इन संख्याओं का अंतर। हमसे बोल रखा है कि दो संख्याओं का मसा 103 है और लसा इतना है, तो उन दोनों संख्याओं का अंतर। तो आपको पता है दो संख्याओं का जो गुणनफल होता है वो क्या होता है, तो एच सी एफ और एल सी एम का मल्टीप्लिकेशन होता है। बट यहाँ पे हमें दोनों में से कोई भी संख्या नहीं मालूम है, तो हम मान लेंगे कि हमारी जो संख्या है वो क्या है, तो एक, because मसा 103 है तो सारे में 103 कॉमन होंगे, तो 103 ए और 103 बी हमारे पास संख्याएं हैं। अब इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन जो है लसा और मसा के मल्टीप्लिकेशन के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे हम इस चीज़ को अच्छे तरीके से देख लेते हैं। यहाँ पे आपका हो गया 103 ए, ये आपको अच्छे तरीके से है, ये 103 ए इंटू एक सौ तीन बी बराबर हो गया किसके, तो आपका 103 इंटू एक नौ दो छः एक के। अब 103 से हमने 103 को कैंसिल कर दिया और इधर 103 से एक नौ दो छः एक को आप अगर कैंसिल करते हो, यहाँ पे हमने आपको देखा 103 ए इंटू एक सौ तीन बी बराबर है किसके, तो 103 मसा इंटू one nine two six one लसा। अब 103 से 103 कैंसिल कर दिया, 103 से 19261 को करेंगे तो 87 आएगा। तो यहाँ पे हम काट के छाट के बचा ए बी, ए बी बराबर हो गया 187। अब ए बी बराबर 187 हो गया तो ए कितना होगा और बी कितना होगा, तो 187 को अगर हम फैक्टराइज करते हैं तो 11 एंड 17 में होता है, यानी ए वन होगा, बी सेवन, बी सेवेंटीन होगा, ए इलेवन होगा। तो हमसे पूछ रहा है डिफरेंस, संख्याएं कितनी हो गई, तो 103 गुना ग्यारह, because 103 ए माने थे, और 103 गुना 17। अब हम इसका डिफरेंस लेंगे तो 103 को कॉमन ले लेंगे और 17 माइनस ग्यारह जो कि आपका 6 और 103 गुना 6 आपका कितना हो गया तो 618। तो यहाँ पे हमारा आंसर कितना आ जाएगा तो 618। इसी तरीके के क्वेश्चंस आपके यहाँ पे लसा मसा से पूछ सकते हैं। तो आपको यहाँ पे करने क्या है कि हम संख्याएं मान लेंगे, मसा का मसा because इसका फैक्टराइजेशन होता है, उसके बाद दो संख्याओं का गुणनफल उसके लसा और मसा के गुणनफल के बराबर होता है, आसानी से हम ले आएंगे। फिर आपसे बोल रखा है कि तीन लगातार संख्याओं का औसत n है, अगर आगे की दो लगातार संख्याओं को भी सम्मिलित कर देंगे तो इन पांचों का औसत क्या होगा। बहुत ही सिंपल आपके इस तरीके के क्वेश्चंस होते हैं। आपसे बोल रखा है कि तीन लगातार संख्याओं का औसत n है, हम यहाँ पे तीन लगातार संख्या मान लेते हैं दो तीन और चार, और इसका औसत देखो तो चार तीन सात दो नौ, और नौ डिवाइडेड बाई तीन यानी कि तीन। यहाँ पे हमारा तीन आ गया, बट यहाँ पे अगर दो संख्याएं और मिला लेते हैं, दो तीन चार पाँच एंड छः। अब इसका औसत निकालेंगे, पाँच से डिवाइड करेंगे तो ग्यारह नौ बीस, बीस बटा पाँच चार आपका आ जाएगा यहाँ पे। तो हम क्या देख रहे हैं कि एक से बढ़ रहा है, तो आप यहाँ पे कुछ भी मार के चेक कर सकते हो, आपका हमेशा एक से ही बढ़ेगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा इन पाँच का औसत वन प्लस एन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी के साथ चला जाएगा। आप यहाँ पे संख्या मान के चेक कर सकते हो। फिर है हमारा प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन है, या फिर हम कह सकते हैं डिस्काउंट का क्वेश्चन है। यहाँ पे कह रहा है एक डीलर जो है एक मेज के अंकित मूल्य पर सोलह परसेंट की छूट देता है, जिसका क्रय मूल्य बारह सौ रुपये था, अगर उसे भी पाँच परसेंट का लाभ होता है तो मेज का अंकित मूल्य। कह रहा है कि एक डीलर है जो कि एक मेज को अंकित मूल्य पर सोलह परसेंट की छूट देता है। हम मान लेते हैं कि मेज को उसने खरीदा सौ यूनिट में और सोलह परसेंट की छूट दिया तो कितने में बेचा, तो एट्टी फोर यूनिट में बेचा। अब कह रहा है उसका क्रय मूल्य बारह सौ रुपये था, अगर उसे पाँच परसेंट का लाभ होगा तो मेज का अंकित मूल्य, अगर बारह सौ रुपये क्रय मूल्य पर पाँच परसेंट का लाभ हो रहा है तो हमारा विक्रय मूल्य कितना हो गया, तो बारह सौ गुना एक सौ पाँच बटा सौ। अब आप इसे टोटली कैलकुलेट करोगे तो ये हमारा टोटली कैलकुलेट करके कितना आ जाएगा, तो आप इसे कैलकुलेट करके देख सकते हो। हम इसे अगर टोटली कैलकुलेट करते हैं तो हमारा आ जाता है बारह सौ साठ, यानी कि अगर हम पाँच परसेंट लाभ कमाते हैं बारह सौ रुपये में खरीदा तो बारह सौ साठ रुपये होता है। और यहाँ पे हमने कर, यहाँ पे कह रहा है चौरासी रुपये होता है, यानी चौरासी बराबर हो जाएगा बारह सौ साठ का। हमसे पूछ रहा है अंकित मूल्य जो कि सौ यूनिट है। अब हम यहाँ पे देख लिए चौरासी बराबर हो गया बारह सौ साठ का, तो हंड्रेड किसके बराबर हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा बारह सौ साठ into hundred divided by eighty four. अब आप इसे टोटली काट छाट के निकालोगे तो हमारा आ जाएगा पंद्रह सौ रुपये, यानी ऑप्शन नंबर सी के साथ चला जाएगा। नेक्स्ट है आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन आपका ट्रिगोनोमेट्री से रिलेटेड है। कह रहा है cos theta minus sine theta equal to L है और tan theta equal to m sec square theta है, तो L square plus two m divided by two का मान क्या होगा। तो हम इसे आसानी से निकाल सकते हैं। सबसे पहले सबकी वैल्यू तो हमें दे के रखी है, अब हमें निकालना है कि हमसे पूछ क्या रहा है। सबसे पहले एल स्क्वायर पूछ रहा है, तो एल स्क्वायर जैसे ही करेंगे तो cos theta minus sine theta का होल स्क्वायर, यानी cos square plus sine square theta आप यहाँ पे लगा सकते हो plus two cos and sine. अब आपको पता है इन दोनों का वैल्यू वन, तो एल स्क्वायर की वैल्यू आ गई one plus two cos and sine. अब आप इसको याद रख लो। अब यहाँ पे हम देखिए m की वैल्यू भी निकालनी है, तो m इक्वल टू हो गया tan divided by sec square. यहाँ पे हमने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके देखा तो tan divided by sec square. अब हम इसे तोड़ के देखेंगे तो tan equal to sine cos and sec square equal to हमारा क्या हो जाता है, तो वन बाई कॉस स्क्वायर। और बिकॉज यहाँ पे जो है डिवाइड में था सेक, तो यहाँ पे ऊपर चला गया कॉस स्क्वायर, स्क्वायर से कॉस कैंसिल, तो m की वैल्यू आ गई साइन एंड कॉस। अब हमसे जो क्वेश्चन पूछ रहा था L square plus two m divided by two, अब एल स्क्वायर की वैल्यू हमने निकाला था, क्या निकाला था, तो one minus two sine and cos, और प्लस में हमारा क्या हो गया टू एम था तो टू साइन कॉस, और डिवाइडेड बाई आपका टू, साइन कॉस से साइन कॉस कैंसिल, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, तो वन बाई टू, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए के साथ यहाँ पे चला जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ये आप हमें लाइक कमेंट एंड शेयर करके ज़रूर बताइएगा। Then bye and thanks for watching this video.